जनवरी का दिन एक ऐतिहासिक दिन बना है हमारे भारत के लिए। हमारे भारतीय इतिहास में एक बहुत बड़ा परिवर्तन किया गया है। उसी से रिलेटेड एक कॉट है, शहीदों की चिताओं पर जुड़ेंगे हर बरस मेले, वतन पर मिटने वालों का यही बाकी निशा होगा। आज that means कि 20 जनवरी को एक बहुत बड़ा चेंज किया गया है। That means Amar Jawan Jyoti को नेशनल वॉर मेमोरियल जो है वहाँ पर जो जलने वाली जो ज्योति है उसमें उसका विलय कर दिया गया है। ठीक है, that means कि अब सिर्फ एक प्लेस पर ही अमर जवान ज्योति जलाई जाएगी, जो कि पहले कहाँ था, इंडिया गेट पे जलाई जाती थी अमर जवान ज्योति, वो अब सिर्फ नेशनल वॉर मेमोरियल पर ही जलाई जाएगी। ठीक है, वहीं पर प्रज्वलित होगी। क्या है ये पूरा सीन, किस तरीके से सारे चेंजेस हुए हैं, आज हम अपनी इस वीडियो में उसी के बारे में बात करने वाले हैं। सो बिगिनिंग फॉर Vikunj में आपका स्वागत है। देखिए, सबसे पहले आपको कुछ एक चीजें समझने की जरूरत है। अगर मैं सबसे पहले आपको बता देती हूँ अमर जवान ज्योति क्या है। अमर जवान ज्योति का जो एस्टेब्लिशमेंट है वो कब किया गया था, दिसंबर 1971 में किया गया था। ठीक है, कहाँ पर, इंडिया गेट पे। ओके, और इसको अनवील्ड, that means कि इसका इनॉग्रेशन वगैरह कब किया गया था, 26 जनवरी 1972, जब हम अपने देश का twenty third Republic Day celebrate कर रहे थे, तब हमारे देश के प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी ने इसको इनॉग्रेट किया था। क्लियर है? अगर मैं बताऊँ तो इंडिया गेट जो है, इसका जो स्ट्रक्चर है, उसका जो निर्माण है वो 1921 में किया गया था। कब किया गया था? 1921 में। किसने करवाया था? एडविन लुटियंस ने करवाया था। ठीक है ना। तो एक तरीके से मैं कह सकते हैं कि वो जो पूरा प्लेस है वो किससे जुड़ा हुआ है, ब्रिटिशर्स से। देखिए, इंडिया गेट पर जो इंडिया गेट के जो वॉल है उस पर जो भी ब्रिटिशर्स ने हमारे इंडियन जो है, जो सोल्जर्स हैं, उनको first world war and second world war में लड़ने के लिए भेजा था युद्ध में, उनके नाम उसके ऊपर लिखे गए हैं। इंडिया गेट के ऊपर उसके नाम लिखे हुए हैं। ठीक है, और इसके अलावा अगर मैं बात करूँ तो जो 1972 में जो ये हमारा जो अमर जवान ज्योति जलाई गई थी और जिसकी की शुरुआत इंदिरा गांधी जी ने की थी, इस प्लेस पर यहाँ पर किसके नाम लिखे गए हैं, इससे रिलेटेड ये ज्योति है किन से रिलेटेड बनाई गई थी, इंडिया का जब पाकिस्तान के साथ युद्ध हुआ था 1971 में, उस युद्ध में जो सैनिक जो हमारे शहीद हुए थे उनकी याद में ये अमर जवान ज्योति जलाई गई थी। क्लियर? अब बात करते हैं नेशनल वॉर मेमोरियल पर जलने वाली ज्योति की। देखिए, इसकी शुरुआत फरवरी 2019 में की गई थी। That means फरवरी 2019 में वॉर मेमोरियल बनाया गया था और इसको अनवील्ड कब किया गया था, 25 फरवरी 2019 को किया गया था। किसने किया था? हमारे देश के पीएम नरेंद्र मोदी जी ने इसको इनॉग्रेट किया था। ठीक है, अब देखिए ये जो वॉर मेमोरियल है ना, यहाँ पर हमारे देश की आज़ादी के बाद जितने भी शहीद हैं उनकी याद में इसको बनाया गया था, जो भी इंडियन आर्म्ड फोर्स के जो शहीद है उनकी याद में, और उन सबके नाम भी गोल्डन लेटर्स में इसके ऊपर लिखे गए। देखिए, बहुत सारे ऐसे शहीद हैं हमारे देश के जिनके कि नाम हम लोगों को पता तक नहीं है, लेकिन उनके तक नाम क्या है यहाँ पर गोल्डन लेटर में मेंशन किए गए। तो अब तक क्या चल रहा था इतने सालों से कि हमारे कंट्री में दो मेमोरियल प्लेसेस थे, एक तरीके से दो ऐसे प्लेसेस थे जहां पर क्या है अमर जवान ज्योति जलाई जाती थी। ठीक है, एक मैं आपको बता ही चुकी हूँ जो कि 1971 में और दूसरा 2019 में बनाया गया। ठीक है, अब क्या हुआ, एक कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट हो रहा था कि दो जगहों पर अमर जवान ज्योति कैसे जलाई जा सकती है। देखिए, कहीं ना कहीं मैं अपना एक पर्सनल अगर मैं कहूँ तो शायद सही भी एक बहुत बड़ा डिसीजन है, सही लिया गया है, क्योंकि देखिए जो भी कहिए इंडिया गेट पर जलने वाली जो अमर जवान ज्योति है, इंडिया गेट का निर्माण करने वाले कौन है? ब्रिटिशर्स ही तो थे ना एक तरीके से। जब अब हमारे पास हमारे देश का अपना नेशनल वॉर मेमोरियल है तो क्यों ना वहीं पर ही अमर जवान ज्योति जले। ठीक है, तो कहीं ना कहीं ये विलय क्या है, सही है। ओके, तो इसके बारे में और बात कर लेते हैं। 3 दिसंबर 1971 से लेकर 16 दिसंबर 1971 तक इंडिया का क्या है पाकिस्तान के साथ युद्ध हुआ था, जिसके बाद ही क्या है एक तरीके से जो liberation war of East Pakistan के नाम से भी हम जान सकते हैं, जिसके बाद क्या है पाकिस्तान का, सॉरी बांग्लादेश का निर्माण हुआ था पाकिस्तान से अलग होकर। ठीक है, जो ईस्ट पाकिस्तान है उसके प्लेस पर बांग्लादेश बना था, और उसमें जितने भी सैनिक जो है शहीद हुए थे उनकी याद में उस टाइम की जो हमारी प्रधानमंत्री थी इंदिरा गांधी जी ने ये अमर जवान ज्योति एक तरीके से प्रज्वलित करवाई थी और ये बनवाई थी। ठीक है, जो भी सैनिक उसमें शहीद हुए थे। क्लियर? ओके, अब कुछ एक सेरेमनी की, कुछ कस्टम्स की अब बात कर लेते हैं कि क्या इस टाइम पीरियड पे फॉलो होता है। देखिए, जो अमर जवान ज्योति है उससे रिलेटेड कुछ कस्टम्स हैं। हर साल जब भी रिपब्लिक डे होता है उस दिन क्या है, सबसे पहले, ठीक है ना, परेड से भी पहले president, prime minister, chief of air staff, navy staff and chief of army staff, तीनों के चीफ एंड जो भी डिग्नेटरीज आए हुए हैं वो सभी वो क्या करते थे, सबसे पहले अमर जवान ज्योति पर जाकर क्या है एक विर्थ, मतलब एक तरीके से होता है ना वो फूलों का एक सर्कुलर सा होता है, ठीक है, जो कि एक तरीके से श्रद्धांजलि अर्पित की जाती थी, ठीक है, अमर जवान ज्योति पर जाकर। लेकिन 2019 के बाद एक चेंज हुआ और 2020 से अब क्या किया जाता है, ये चेंज किसने, नरेंद्र मोदी जी ने करवाया कि रिपब्लिक डे की परेड से पहले क्या है नरेंद्र मोदी जी खुद, that means प्रधानमंत्री जी और चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ, ठीक है, CDS की जो न्यू पोस्ट एक बनाई गई है वो, army chief, navy chief, air air force chief, ये सभी क्या है वहां पे विजिट करते हैं और वहां पर जाकर एक तरीके से नेशनल वॉर मेमोरियल पर सबसे पहले जाकर शहीदों को श्रद्धांजलि देते हैं और उसी के बाद कोई फंक्शन की स्टार्टिंग होती है। ठीक है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि 21 जनवरी 2022 को हिस्टोरिकल चेंज हुआ है और जो अमर जवान ज्योति है, इंडिया गेट पे जो अमर जवान ज्योति है उसको नेशनल वॉर मेमोरियल वाली जो ज्योति है उसमें मिला दिया गया है, उसमें उसका विलय कर दिया गया है। ठीक है, ये जो विलय किया गया है, ये जो सेरेमनी है वो किसके द्वारा परफॉर्म की गई है वो बता देते हैं। ये जो सेरेमनी है वो परफॉर्म की गई है इंटीग्रेटेड डिफेंस स्टाफ चीफ के द्वारा। कौन है? Chief air marshal बल आ, कौन आपका? बलभद्र सॉरी बालभद्र राधा कृष्ण ठीक है ना? कौन है? बालभद्र राधा कृष्ण उन्होंने क्या किया है? इस बहुत बड़े जो एक मोमेंट है उसको परफॉर्म किया है। ओके अब कुछ की एलिमेंट्स बता देती हूँ जो अमर जवान ज्योति है उसके क्या थे? देखिए अमर जवान ज्योति है वो एक ब्लैक मार्बल एक स्ट्रक्चर टाइप बना हुआ है उसके चारों तरफ़ क्या है? ज्योति टाइप बनी हुई है, जिसको कि जो वहाँ पर क्या है, जलती है, उसके ऊपर क्या है एक, क्या नाम है, आपने देखा होगा, राइफल रखी हुई है L one A one self loading rifle है, और उसके ऊपर एक सोल्जर का हेलमेट लगा हुआ है, ठीक है। तो इसमें जो ये ज्योति जलती थी, इसको जलाने के लिए पहले क्या एक तरीके से सीएनजी का यूज़ किया जाता था, और बाद में क्या इसके लिए एलपीजी का यूज़ किया जाता था, ठीक है ना। तो और अब क्या है, ये चेंज हो ही चुका है। कुछ की एलिमेंट्स क्या है हमारे वॉर मेमोरियल के बता देती हूँ। इसमें मेनली चार चक्र का यूज़ किया गया जो कि हमारी आर्म्ड फोर्सेस से बिलोंग करते हैं। कौन कौन से? रक्षा चक्र, त्याग चक्र, वीरता चक्र और अमृत चक्र, ठीक है, जिनका की यूज़ कर कर ये नेशनल वॉर मेमोरियल बनाया गया है। सो I hope so कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। So thanks for watching and good luck student. Video को लाइक करें, शेयर करें और प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।